हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं अनिल चौहान, आप मेरे चैनल Anil Sirmour पर। तो फिर से एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन के साथ आप लोगों के बीच में कि क्योंकि NIT Hamirpur में अभी बहुत सारे जो कोविड केसेस अभी आ चुके हैं, लेकिन आपको पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है और अपने हॉस्टल में अपने जो आराम से रहना है, थोड़ा सा आप कोविड गाइडलाइन का पालन के साथ रहेंगे। और आप क्या क्या चीज़ें में बदलाव आए, नोटिस अभी आपके वेबसाइट पे है और क्या क्या चीज़ें हैं वो मैं उसका थोड़ा सा एक ब्रीफ आपको बता देना चाहता हूँ कि जो फोर्थ ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं और जो हॉस्टल में रह रहे हैं, फोर्थ ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट जो हॉस्टल में रह रहे हैं वो हॉस्टल में रह सकते हैं अगर वो रहना चाहें। लेकिन क्योंकि केसेस जैसे बढ़ रहे हैं और कोई आ, अपने बचाव के लिए आ, एक इनको छूट भी दी गई है यदि कोई घर की तरफ जाने का प्लान कर सकता है तो वो घर को अपने आ, आ, अगले आ, जो भी ऑर्डर होता है, सिचुएशन होती है, तब तक के लिए घर जा सकता है। तो अगर कोई थर्ड और फोर्थ ईयर का स्टूडेंट ऐसा है जो घर जाना चाहता है वो जा सकता है, हॉस्टल में रुकना है तो रुक सकता है। उसके बाद जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट है जो कैंपस में आ चुके हैं वो भी हॉस्टल में अपनी मर्ज़ी से रह सकते हैं और जो घर पे हैं और जो आने का प्लान अभी कर रहे हैं उनके लिए है कि वो कुछ समय के लिए वेट करें, रुकिए और सिचुएशन को नॉर्मल होने तक और अगले जो भी NIT Hamirpur का ऑर्डर होता है तब तक के लिए वेट करिए आप। और इसके साथ जो यूजी फर्स्ट ईयर है, यूजी फर्स्ट ईयर का जो स्टूडेंट है उनकी जो क्लासेस है कंटिन्यू ऑनलाइन ही रहेगी। तो यूजी फर्स्ट ईयर के लिए जो क्लासेस हैं ऑनलाइन रहेगी और जो अभी हॉस्टल में रहेंगे या आ, उसके बाद जो हॉस्टल में रहेंगे और या NIT Hamirpur में रहेंगे उनको स्ट्रिक्टली कोविड गाइडलाइन का पालन करना पड़ेगा और आ, किसी को भी हॉस्ट एनआईटी से बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, कैंपस से बाहर नहीं आ, कोई भी जाएगा। और अगर ज़रूरत पड़ी, अगर सिचुएशन थोड़ी सी ऐसी रहती है तो ये भी हो सकता है कि आपको हॉस्टल से बाहर भी ना जाना दिया जाए। तो इसके बाद जो पीजी, पीएचडी और ड्यूल डिग्री फिफ्थ ईयर के स्टूडेंट है उनका सारा ऑफलाइन रहेगा। अभी सुन लो कि PG, PhD, dual degree fifth year उनका सारा अभी जो ऑफलाइन ही रहेगा और उनके एग्जामिनेशन क्लासेस और डिजर्टेशन वर्क है वो ऑफलाइन रहेंगे। और लेकिन उनको छूट दी गई है कि वो अटेंडेंस, अपनी जो अटेंडेंस है वो मार्क, बायोमेट्रिक मार्क नहीं करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। और दूसरा एक महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो भी कोई हॉस्टल से घर की तरफ मूव करेगा, जो कोई घर जाना चाहता है इनमें से, तो उनको अपना रूम पूरा खाली करना पड़ेगा और सारा का सारा और रूम खाली करके जो की है वो हैंडओवर करनी पड़ेगी हॉस्टल के ऑफिस में।
यदि कोई आपका ऐसा सामान है, वैल्यूएबल सामान है, वो आप अपने घर लेके जाएंगे। यदि किसी का कोई चाहता है कि उसके गद्दे या इस तरह की जो भारी चीज़ें हैं आप नहीं ले जाना चाहते हैं फर्दर उसके लिए, तो हॉस्टल में क्लॉक रूम बनाया जाएगा और आप अपना पूरा नाम पता लिख के पूरा बंडल करके आप उस क्लॉक रूम में आपका सामान रखा जाएगा। यदि कोई ताला मार के निकल जाता है तो उसका सामान हॉस्टल अथॉरिटी को राइट रहेगा कि आपका सामान निकाल के जो है क्लॉक रूम में रख दिया जाएगा और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं रहेगी। इसके बाद ये भी है कि जब तक हॉस्टल में स्टूडेंट है तब तक हॉस्टल की मेस भी, मेस खुली रहेगी, आपको खाना मिलता रहेगा। और क्लॉक रूम के बारे में तो मैंने बता ही दिया कि क्लॉक रूम हॉस्टल में बनेगा और जहाँ पे आप अपना सामान रख सकते हैं, तो आप ऑफिस में जाके और क्लॉक रूम के बारे में पूछ सकते हैं। इसके इसके साथ ही जो एकेडमिक के रिगार्डिंग है, UG second year the classes will be in online mode till further order. Second year की क्लासेस पूरी ऑनलाइन मोड रहेगी और for registration they may send their registration form through email to the respective registration incharges display on the website. जो रजिस्ट्रेशन इंचार्ज है उनको आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो ईमेल से भी कर सकते हैं। फॉर अब है UG third year, fourth year और ड्यूल डिग्री फोर्थ ईयर, उनके लिए है, उनकी classes shall be in online mode till further order. Fourth year के जो भी यूजी के स्टूडेंट हैं उनका भी फोर्थ जो है ऑनलाइन मोड ही रहेगा जो क्लासेस का। जो PG dual degree fifth year है, अभी मैं दोबारा बोल देता हूँ, पीजी पीजी के जो स्टूडेंट है और ड्यूल डिग्री है फिफ्थ ईयर, उनका क्लासेस, एग्जामिनेशन और dissertation shall be continue to to be in offline mode as per the notified schedule. जो शेड्यूल नोटिफाइड है उसके हिसाब से ऑफलाइन रहेगा। और ये सारा जो भी नोटिस है ये कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से अप्रूव अप्रूवल के साथ ही है। तो सभी लोग से निवेदन है कि घर में भी अपने बता दें कि इस तरह का नोटिस है और सेफ रहें, सुरक्षित रहें और एक दूसरे के संपर्क से बचें और फालतू बाहर घूमने से भी बचें। तो और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि कोई भी इस तरह की चीज़ें यदि एकदम कोई ऐसा नोटिस आता है तो मैं आपको उसके बारे में बता दूंगा। Thank you very much.